आज क्लास में हम लोग को जो Special Square Roots के बारे में Discuss करेगी ठीक है तो चले start करते हैं सबसे पहले number questions से ठीक है number 1 कोच्टन इस से हम लोग क्या करते है start करते है ठीक है अगर आपको इस format पर यान्न question number one जो format है ठीके अगर इस format पर question मिल जाता है तो आप कैसे solve करोगे ठीके तो हम लोग क्या करते है सबसे पहले एक question लेते है जो इसी format पर basic होगा ठीके suppose हमारे पास इस तरह का question मिल जाता है ठीके यह root 2 हो गया फिर यह root 2 हो गया root 2 होगे मनना root के अंदर root है यानि square root का अंदर क्या है square root है और यह number कहां तक है आपका infinite तक यह है तो इस तरह के अगर question मिल जाते हैं आपको तो इस तरह के questions को आप कैसे tackle करोगे कैसे solve करोगे ठीक है अच्छा like आपको माल हो यहां पर कुछ भी number हो सकता like 3 होगे आपका 3 under root 3 फिट 3 under root 3 इस प्रकार से अगर आपको question मिल जाते हैं अब तो कहां तक infinite तक तो इस तरह के problems आप क्या करोगे कैसे solve करोगे ठीक है तो इस तरह के questions जो है number one जो है आप इसको type one बोलो इस तरह के question भी exam पूछी जाते है ठीक है तो कैसे हम लोग solve करते है वह आपको समझाते है ठीक है तो सबसे पहले आपने क्या करना है सबसे पहले आपने क्या करना है इस पूरे को यानि पहले बाले को छोड़के इसको आपने एक्स consider कर लेना है ठीक इसको आपने क्या consider कर लेना x और पूरे को यानि यह जो पूरा equation इसको भी आपने क्या माल है equal to x आरी बात समझ में अभी आप देखो जब आप इसको आपने जब x माना तो यह क्या हो गया आपका under root 2 x हो गया अच्छा इधर के cancel हो गया एक्स की value कितीन ही आ रही तो यानि जब भी आपको इस तरह का question मिल जाता है यानि आपको simple क्या करना answer जो digit है जिसका root के अंदर root गया है किया गया है उससी को आपने answer लिग दाना यानि इस तरह के question आपको मिल सकते है तो इस तरह के question मिलेंगे वह आपको समझाते है ठीक है अच्या देखो इससे पहले वाले नहीं क्या था इससे पहले वाले वाले यहां प Flowers त्याओं जहां जाया और Maxing और implants complete खें और एस वाले क्लिया खें जैक्टिप्लिकेसन क्या किया है plus अजींच चेक्ट उसमें क्या था multiplication था इसमें किया आपका plus है अब इस तरह की questions को आपको कैसे solve करते हैं वो भी आपको देख लेता है same concept apply करना यहां भी आपको जो है इस पूरे portion को क्या मा लेना है x ठीक है और equal to be आपको क्या मा लेना है x आहीं बात समय में अच्छा अभी क्या हरो घिलकितो लेंकर क्या मा लेकर नाएक तरफ करदेना है X2 , 12 . 0 अब आपने क्या करना है , इसको factorize कर देना , अब खुद सोच़ों, जब इसको factorize करोगी X2 , 12 को कैसे factorize करोगी , तब आपको factorize करना आता होग इसको ठाइब X2 , 3X , 12 , इसको क्या मिल जागा , , 0 इन दोने में हम लोग क्या कर सकते हैं 3 कमो ने सकते हैं यानि 3 कमो निकल क्या बच्छा X-4 is equal to 0 यानि इस इस इसे लिख सकते हैं X plus 3 into X-4 is equal to what? 0 आरी बात समझे यानि X की यहां पर 2 value आ रही है एक आ रही है minus 3 और एक value क्या रही है? अच्छा है तो minus 3 तो नहीं होगा value यानि answer क्या निकल गया हमार अच्छा है आरी बात समझे तो जब भी इस तरह क्या question मिल जाएगा तो आपको जो है कैसे इस तरह क्या solve कर लो गया इसको sort में कैसे solve कर रोगा जल्दी कैसे solve कर रोगा वो आपको हम बताते है अब यह आप देखो ध्यान से तो सबसे पहले आपने क्या करना है सबसे पहले क्या करना है जो भी यहाँ पर number है जो भी यहाँ पर number क्या था आपका 12 था 12 को क्या करना है आपने n into n plus 1 के form पे express करने की कोशिश करनी ध्यान से न के फर्म परकरनी कि कोशिस करनी ठीक है अभी देखो आप तो जैसीसको हम लोग क्या करेंगे 12 को 2 सब्हकर कदमें ध्यांसे 2 consecutive number नमबर के प्रड़क्ट के रूप में आपको एक्स्प्रेस करने की कुछ करने जब यहां पे बार है तो अगर आपप चाहो तो इसका अपर एक्सप्रेस कर सकते हो सबसे पहले आपने क्या करना है सबसे पहले आपने उसको two consecutive numbers के product के form पे express करने की कोशिश करने है सबसे पहले आपने यहीं करना है तो बड़ा वाला digit आएगा वो आपका answer होगा यहापर answer क्या निकल गया 4 आई बात समझ यहापर answer क्या निकल गया 4 ठीक है अच्छा एक हम काम करते हैं इसी पर बेस्ट एक हम और question लेते ठीक है इसी पर बेस्ट हम लोग एक और question लेते ठीक है पोज हमारे पास एक ऐसा number like 30 मालो आप ठीक है मालो हमारे पास से 30 12 के जगा पर हमारे पास क्या आ गया 30 ठीक है चलो अब यहां पर मैं इसको इसी फॉर्मिट पर यह question मिल गया आपको यह आपके पास आ गया 30 प्लस आ गया 30 प्लस क्या हो गया 30 और यह कहां तक यह आपका आएगा ना यानि इसको समझो कि 5 इंटू क्या चिए 6 तो इसमें जो है बड़ा वाला जो है यानि 6 वाला जो है वह answer होगा इस question का answer होगा तो आपको आपको चूच करना है लेकिन अगर माइनस वाला याजाएगा तो जो छोटा वबाला है उआपको待 या यहां फर बोड़ा बात करें यारे बात समझ वहें और चोटा वाला इस्टाइंट की बात करें लेकिन हम जो है इससी कोश्ण को अच्छे तरीगे साल मतलब पूरा पेटर्न पेस्कों आपको बनाके दिखाते है ठीक है ताकि आपको समझ आजागे कब हम लोग को चोटा वाले लेना है यानि कव हमको n लेना है और कव हमको n प्लस 1 लेना है ठीक है चलो, हमसको करके दिखा आते है ठीक है अभी देखा आप question क्या था हमारा 30 था question क्या था हमारा 31 यह दीखो अप livestock इस दरह को अब आप इसक्या से question थक हमारा 30 32 प्लस फिर अंडरूर 30 प्लस अपको अंडरूट 30 और इक मान लेना है एक्स माल लेना है तो हो गापिए था फिर8 001 इक्स अरी बात समझ भी अच्छा इन केस अगर यहां माइनस होता इन केस यहां पर क्या होता है माइनस होता ठीक है तब क्या हो जाता आपका यह हो जाता है अंडरू 30-x is equal to gx अरी बात समझ भी हम दोनों केस को एक साथ लेके आपको दिखा रहे ठीक है अभी देखा आप यहां पर स्क्वारिंग करोगे इधर भी आप क्या करोगे स्क्वारिंग करोगे तो स्क्वारिंग करोगे तो क्या मिल जाएगा आप 30 प्लस x is equal to क्या मिल जाएगा x2 अरी यह क्या हो जाएगा आपका x2 प्लस x-30 अरी बात समझ में यह हो गया अच्छा अभी देखा अब इसको फेक्टराइज करोगे तो क्या मिलेगा आपको x2-66 प्लस 5x-30 इसकल तो क्या निकल गए 0 जब इसको इसको सॉल्फ करोगे तो क्या मिल जाएगा आपको x यहां मिलेगा आपको x-6 प्लस 5x-6 ठीक है यानि क्लिरली यहां जो है यहां पर जब इसको आगे सॉल्फ करोगे तो आपको x की भाईलू कितने मिल जाएगी 6 यानि जो अगर प्लस होगा यानि फिर से अगर प्लस होगा तो एंसर आपको कौन सा मिलेगा n-1 वाला यानि ब करने के अगर इक्सपरेस हो जाता है स Sugarा अगर आपको दिखातए यह हो घया है इसको नो प्लस xरे सकते तो यहां से हम लोग एक्स प्लस 6 हो गया यहां से देखो यह दो बार एक्स प्लस 6 है तो हमने यहां पर एक बार एक्स प्लस 6 लिया आरी बात समझे और यह यहां पर एक्स इंता टो यहां पर आरी आहां पर एक्स की दो ड्ल्यू मातशादो शहारा है घंठ सब्सक्राइबद एकस्प्रेस के अगर चाहता है कि अगर n फिर डिखना कि प्लस है तो बड़ाइंस न एकस्प्रेस हो गह अगर माइनस है तो एंसर क्या होगा टैकर वह देखा हुँ है अभी देख ओड हम लोग बात करते हैं तइफ वान हमने Om लिया समझ लिया ठीक है अच्छा एक बर हम क्या करते हैं पहले टाइप ओन और टू को थोड़ा समझा लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं इसको दोनों को एक बर हम समराइज करते हैं ठीक है तेखो द्यान से पहले वाले केस में क्या है अगर आपका क हślota एक्स brat यूट इन्टो एकस इन्टो एकस ऑन्टो एकस फार्मीट इस पत्रकार से अगर इंफाइन क्या टक जाएगा गारीं अगर क्या से क्लिए ऐगर ऐसंन यूजुञ़ा अब से पहले क्या करना यह sized को न के यह प्ल्द प्लस करना न यह को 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 सब्सक्राइछ डिरकार करना कि जरूरी ने कि यह होगा लेकिन हमको को करना कि अगर स्प्लिट हो जाता है तो अगर स्प्लिट हो जाता है उ journalism चari भी इससेनी आप다면 सके समय अंसर Kervation होगा n होगा आरी बात समझ में प्लस और माइनस कहने का मतलब मेरा मतलब क्या है कि अगर यहां पर देखो यह जो प्लस है यहां पर हना अगर प्लस प्लस है तो इस केस में एंसर क्या होगा n प्लस होगा अरी बात समझ में अच्छा यही अगर प्लस के जब पर क्या मिल जाए माइनस एक्स माइनस अंडरूट एक्स माइनस फिर इस प्रकार से अगर यह चलती जाता है कहां तक जाता है इंफाइनिट तक जाता है इस केस में हमारा एंसर क्या एगा ठीक है तो यह दोनों ने सवाज लिया ठीक है अब यह भी तो संभाना हो सकते हैं यह भी तो possibility बन सकता है कि भाई factorize ही ना हो यह जो एक्स जो है आपको factorize ना हो stand for इसको हम लोग n into n plus 1 के form पे express ही न कर पाएं यह भी तो chance है कि नहीं आरी बात समझ में यह भी चांस है कि भाई यह जो number है इसको हम लोग क्या कर पाए एक्स इंट, sorry n into n plus 1 यानि two consecutive numbers के product पे इसको में express ना कर पाए यह भी तो chance हो सकता है कि नहीं तो इस case हम लोग क्य करेंगे इस तरह के questions को कैसे solve करेंगे वह भी हम लोग सीख लेते हैं ठीक है चलो हम लोग क्या करते है type thought की बात करते है यह थी type one उमीद आपको समझ आ गया होगा type two भी आपको समझ आ गया होगे अब हम लोग बात करते है type three की ठीक है अभी देखो अगर आप ध्यान से चलते हैं कि मांगे चलते हैं कि यह जो आपका जो नंबर है अंदर वाले जो नंबर है वह इस प्लिट नहीं हो पा रहा है यानि उसको जो हम लोग यहां पर यहां पर तो बीच में प्लूस होगा ना यानि इसका मतलब यह हुआ कि उसको हम लोग n into n plus 1 के फॉर्म पर एक्स केस केस में हम लोग कैसे सॉल्व करेंगा वह आपको लुगो आपको देखना है तो इस तरह केस में क्या आपने क्या करना है यारा रख लेना है अगर प्लस होता है तो प्लस अच्छा इन केस माइनस भी हो सकता है कि ने तो अगर माइनस होता है मालों यहां पर कोश्चन में आपको क्या जाता है माइनस आज जाता है तो आपने कुछ नहीं करना क्या कर देन उस पर को जाता है तभी आपको समझ आएगा अंतर यहां दो नमबर वाले में यहिए जो फीनि में च्छन से में ऐसки कि जो आपका यहीं इसक फ्रेच इस का पार है उसको न इसे डुएर suppose हम लोग ले लेते हैं 3, 3 plus under root 3, plus under root 3, यह आपका up to infinite तक यह है, अब देखो आप यहाँ पे, 3 को तो हम लोग split नहीं कर सकते हो, n into n plus 1 के form पे, तो इसको हम लोग कैसे solve करेंगे, ठीके, तो इसको solve करने का एक ही तरीका है, ठीके, वो क्या तरीका है, सबसे पहले, सबसे पहले ठीके, x की value कितनी है, 3 है, है न, तो आपने 3 रख देना, यानि 4 रिचा, कितना, 12, और 12, 1 कितना, 30 है, आगे आपके बास, 30, आरी बात समझ में, plus 1 upon क्या ची, 2, ये clear होगे, अच्छा, अगर मान लोग यहाँ पे, minus होता, तो हम क्या करते हैं, अगर in case, यहाँ पे, क्या मिल यहाँ से, यह concept है, यह concept, आया कहा से, यह, ऐसे समझो, कि यह result है, यह result हम लोग, मतलब long method से कैसे लाएंगे, यह तो हो गया, कोई short तरीके से हम लोग इसको बना लिए, लेकिन इसका exact तरीका क्या है, इसको long method क्या है, वो हम लोग थोड़ा समझते हैं, ठीके, चलिए, अब लोग पूरे को पॉले x consider करें, आरी बात समझ में, फिर बराबर क्या ची, x, ठीके, यह क्या होगे, आपके बास यह हो गया, under root 3 plus x is equal to kya, x, फिर हमने squaring करना है, तो squaring करेंगे, तो क्या मिल जागा, 3 plus x is equal to kya, x, अच्छा, जब इसको solve करेंगे, तो क्या होगे, x square minus x, आर ध्यान में रखनी है, वो क्या ध्यान में रखनी है, कि आपको स्रीधर अचार, है न, स्रीधर अचार method, आपको याद रखना है, ठीके, अब स्रीधर अचार method क्या होता, आपको ध्यान होगा, तो इस case में हम लोग सबसे पहले d calculate करते हैं, है न, d calculate करते हैं, तो d का formula क्या हो that is b square minus 4c ठीक है अच्छा उसका बाद हम लोग क्या करते है alpha calculate करते हैं alpha alpha क्या होता है that is minus b plus root d by 2a आज यह बात समझते हैं फिर हम लोग beta calculate करते हैं और beta क्या होता है that is minus b minus root d upon 2a तो यह आपको थोड़ा ध्यान में रखता है ठीक है चलिए तो यहां पर हम लोग यह अपने ध्यान में रखना है कौन सा method स्रीधर अच्छारे method क्यूं क्योंकि यहां यहां पर जो है quadratic form पर है यहां जो result आ रहा है एच्छा कौन सा result आ रहा है x square minus x minus 3 यहां पर हमको मिल रहा है यह किस form पर आ रहा है यह quadratic form पर है है न? किस form पर है? quadratic form पर है और इसको मनहों normally इह split नहीं कर सकते है न इसको मनहों simplify तरीक से को मन session solve नहीं कर सकते है तो हमने क्या करना Child अभी देखवा अभी देखवा अच्रmond क्या होता है सबसे पहले आपने d calculate करना d. MyŚ का formula तो इसमें कितना है 1 है यानि कोफिंट की बात कर रहा है कितना होगिया 1 ठीक है B कितना हों गया आपका "-1", और C कितना निगल गया- थ्री है तो यहां पर हमने क्या करना है डी-Calculate करना तो डी-Calculate करोगी तो formula क्या होता है that is b square minus 4 is c यानि minus 1 का square minus 4 into a a कितना आपका 1 है और c कितना आपका minus 3 है यानि इसको जब solve करोगी तो आपको कितना मेल जाएका 13 यानि d कितना निकल गया 13 ठीक है अच्छा जब d आपने निकाल लिया तो आपने क्या करना है alpha calculate करना है अब alpha का formula क्या हो तब देखो यहाँ पर that is minus b plus root d by 2 है तो minus b तो b तो already minus बता तो minus minus क्या हो गया plus हो गया 1 plus d कितना root d और d आपने कितना calculate करा 13 यानि कितना निकल गया root 13 यानि 1 plus root 13 under root 13 by 2a 2a कितना आपका a है 1 ठीक है यानि देखो अब result आया कि नहीं आया root 13 plus 1 upon what 2 आरी बात समझ में यह आप इसको directly formula का use कर सकते हो formula क्या था that is under root 4x plus 1 plus 1 upon 2 आरी बात समझ में यह किसका formula तो इस तरह का question को आप directly इस formula के क्या कर सकते हो solve कर सकते हो यह अगर आपको लेकिन यह जानना ज़रूरती होता है कि कुछ कोई भी चीज आतना कहा से यानि यह formula के derive करा गया तो यह formula कैसे derive करा गया करा गया यह आपको जानना चाहिए ठीक है चलिए उमिद आपको यह बात समझ आ गी होगी ठीक है अब हम लोग क्या करते है इसी पर एक direct question लेते है ठीक है और उसका आपको answer बताना ठीक है अभी देखो जैसे हम लोग क्या करते है एक question ले लेते है like हमारे पास इस बार number ले लेते है 5 तो यह question मिलेगा अब है 5 है plus under root 5 है plus under root 5 है और यह आपका infinite तक यह है नहीं कहा तक यह आपका यह 5 है कहा तक यह infinite तक यह है इसका answer क्या होगा तो आप रेटली फॉर्मूला कर सकते हो that is under root 4x plus 1 plus 1 upon 2 क्या हो जाएगा यहां पर यह x की value कितनी होगी 5 x की value आपके आप लोग माल लोग कितना 5 तो यह 45 जाए कितना 20 20 और 20 और 1 कितना होगे 21 जैनि इसका result कितना निकल गए root under 21 plus 1 by अरी बात समझ में instead अगर plus के जाएप माइनस होता अगर plus के जाएप क्या होता माइनस माइनस है तब क्या करोगी आप कुछ नहीं करोगी जहाएप plus है माइनस तब result क्या हो जाता हमारा अंडर 21 माइनस 1 चले उमीद आपको यह बात समझ आगी होगी अब टाइप 2 में और टाइप 3 में difference कहता है यह भी थोड़ा समझ जी जा टाइप 2 और टाइप 3 question same है अंतर क्या है कि टाइप 2 में जो x था कब वो splitable था यान उसको हम लोग n into n plus one के form पे यानि two consecutive numbers के product के form पे express कर पार है लेकि टाइप 3 में क्या difference है कि टाइप 3 में जो x है वो not splitable है not splitable है यह अपने ध्यान रखना है ठीक है यह difference ही है चलिए अच्छा अब हम लोग क्या करते है अलग सा type यान टाइप 4 की बात करते है अब देखो आप type 4 जो है type 1 से related है type 4 जो आपको बदाने जा रहे है type 1 से related है कैसे related है वो थोड़ा समझूआ type 1 क्या था आपका type 1 थोड़ा है आप डिमाग पे जो डालो कैसे क्या था that is under root x इस पर करता था तो इसका result हम लोग क्या लिए रहे थे यह भी तो चांस है कि भाई हम यहाँ पर limit कर दें infinite तक ना जाके वह limited कर दें यह जो है बस तीन बार ही गया है यहां तो उसके बाद यह रुग गया है यह भी तो चांस है infinite तक ना जाके यह तीन बार चार बार एक limited period तक गया है कहले हैँ अगर कोश्न आ जाते हैं करें हम लोग डौह native बात करें है ताइप 4 की ठीके हम लोग यहां पर लिक घ appro यह हम ओपक करते हैं हम लोग जो है टाइप 4 की बात करें थाky तो मान लेते है कि हमारे पास यह यह 降डर्प इस है फिरяти से अरी बात समझ प्रकार से यह अब टू एइंड टर्म गिया था पहले वाले में इन फार्म इस बार जो ही रुख गिया है। मतलब एक लिमिटेट फॉर्म पर चला गिया है। विद्वन को कैसे टैकल करेंगे ऐसे पहले आपने क्या करते हैं जो नंबर है ऐभ सुमझ पर अपने मुंशन और कितन बात वार लगया है है ऐसले फसके इसले लाइने पको देंस देखे के आपका यह जो होता है ọnum यह नो वह क्या होता आपका ठीक है फिर आपने क्या करता एकस टूदी पावर टू एंड माइनस वन तो यह जो आएगा आपका यह आपको ज्यादा समझाएगा ठीक है सबसे पर लिए करना एकस एकस के आपका टू है तो टू लिग दो पर आप अभी देखो फिर कितने बार इसमें कितने बार रूट लगाया है आड़ी बात समस्थे इसमें जो है कितने बार रूट लगाया है तो अगर आप ध्यान देखो गया तो स्कूति इसमें तीन बार रूट लगाया गया है यान्न कितना ओगया इसका 3 n कितना होगा 3 अब क्या करना आपने 2 to the power n minus 1 calculate करना है तो 2 to the power n यानि n कितना है 3 तो 2 to the power n minus 2 to the power n minus 1 upon 2 है यह आपको calculate करना है तो यह देखो यह कितना आ जागा यानि 2 to the power 3 1 2 to the power 3 आएगा क्योंकि n कितना हमारा 3 है यह देखो 8 2 2 4 3 मिनसमा कितना हो गया यह 8 हो गया और 8-1 कितना हो गया 7 और नीचे में कितना हो गया आपका 8 यह जल्ट हमारा कितना निकल गया 2 to the power 7 upon 8 आ यह बात समझ में कि यह अखिर आया तो आया कैसे इसका मतलब long method जो है वह हम लोग थोड़ा समझेंगे ठीक है चलो एक काम करते हैं हम लोग एक और question जल्डी से लेते हैं पर इस प्रकार से हैं यह question है और यहां पर मालोग चार बर गया है इसमें कितने बर गया है चार बर गया है यह question को इस पूरे पर रूट है यह थोड़ा देखिए का चली अब यह question मिल गया अब इसको मुशॉल्फ करना तो सबसे परने क्या करना हमने rule क्या था हमारा i1 एक्सटुदी पावर अयागा इसे इसको फिर से लिखते है एक्सटुदी पावर टून माइनस वन पॉन ऑपेट सोमें चार बार यहां पर न कीतने और गया है admired अब यह थे न मिआ रोेट लगाया यानि 2 to the power n minus 1 upon 2 to the power n अभी कुछ सोचो कितना होगा यानि 2 to the power n और n यहां पर कितना है आपका चार है आधी बात समझ में न कितना है चार है यानि 2 to the power 4 minus 1 upon 2 to the power कितना फोट यानि 16 minus 1 यानि कितना निगल गया पंदर भाई 16 कितना निगल गया 3 to the power 15 upon 16 यह हमारे क्या निगल गया ठीक है अच्छे तरीक से लॉंग मिधर्ड जो है वह हमनों थोड़ा समझने की कोसिश करते है ठीक है यह तो हो गया सौट तरीक है कि भाई इससे हम लोग जल फिर इसके अंदर में क्या है रूट आपड़े है सक और इसको क्या करना है तो सेम ट्रिक हम लोगram क्या महालनें खाली एक स्ने कर्लंब क्या क्या मंने कर लिए इस रूट को हटा आना है तो स्क्तुर्ण करना पड़ेगर तो adapting क्या हो ग zatाया यह था जोने बात करेंगे squaring करेंगे तो 2 का square कितना निकल गए 4 आज़ी बात समाझ में अच्छा इसका जब square किया गया तो तब तो यह नबचत किया वल क्या बचा आपका 2 root 2 बचा इधर क्या होगी एक स्क्रेट 2 पावर 4 होगा आज़ी बात समझ में फिर हमने क्या करना स्क्वैरिंग करना क्यों कि यहां से रूट है छहाई तो इस प्रकार से आपने साृल करना है तो इन इतर कितना हो गया चार इता निगबसो है इस सकता है लोग चार को तुका स्क्वाइर आई बात समझ में और यह तो डिपावर व्यानि यानि लिप और अभी देखो यह देखो बेस पढ़ाना अपने बेस रहता है टीक है और multiplication में दाता है तो हम लोग क्या करते है पावर को add कर देते हैं हम लोग क्या करते है पावर को add कर देते हैं यह देखो यह चार यह दो 6 और यह कितना हो गया साथ यानि कितना निकल गया 2 to the power 7 is equal to x to the power 8 तो यहां से x की value कितने निकल जाएगे 2 to the power 7 upon क्या चीए तो यह इस तरह साथ solve कर सकते हो तो हमने क्या कर देख लिए टीक है टाइप 1 टाइप 2 टाइप 3 और टाइप 4 टीक है अच्छा हम लोग क्या करते हैं एक और question अब लोग देखते हैं यानि उसका टाइप 5 बहुत चकते हैं तिक हम लोग जो है टाइप 5 के बारे में डिसकस करने वाले टीक है अभी देखवा टाइप 5 किस तरह से question आ सकता है टीक है अभी देखवा यह होगी हमने लिग दिया number type 5 यह देखवा मालो की बाई अंडरूट 5 प्लस 2 रूट 6 इस तरह का question मिल जाता आपको है ना 5 प्लस 2 रूट 6 अगर इस तरह question मिल जाता है आपक तो सबसे पहले हमने क्या करना है तो सबसे पहले जब इस तरह question मिल जाए तो सबसे पहले आपने क्या करना है यह जो है आपका यह जो इसमें तू वाले टर्म है इसको समझा चूस्पीं घ्राख जो सबसे इसको अपने टू आपसे करना है इसको आपने क्या करना है तू एब से इक्सक्राइज कर सकते हो अब आहीए बात समझ अज थिक है तो अब देखो यह 22 आपको क्या होगे cancel होगे इधर क्या बज गया root 6 इधर क्या बज गया a b आरी बात समझ में अब आपने क्या करना root 6 को आप कैसे express कर सकते हो product product के form पे तो आप root 6 को ले सकते हो root 2 into root 3 इधर क्या निकल गया a into b याने a की value कितने निकल गई root 2 और b की value कितने निकल गई root 3 ठीक है अच्छा यह भी हो सकते कि a की value root 3 लेलो आप b की value root 2 लेलो इससे कोई problem निया ठीक है तो हमारे जो result आएगा वो क्या आएगा simple answer आएगा हमारा that is root 2 plus root 3 इसका जो square root आया वो कितना आ गया root 2 plus root 3 ठीक है आई बात समझ अच्छा लेकिन यह तो एक simple सा तरीका हो गया ठीक है इसको हम लोग और अलग तरीके से भी इसको हम लोग solve कर सकते है ठीक है चलो वह भी आप करेंगे ठीक है यह देखो आप यह question हो गया सबसे परले क्या करना यह जो भी number है यानि two root 30 को किसे equalize करना आप ने two ab से क्या करना equalize करना यह two two cancel आरी बात समझ में इधर क्या हो गया root 30 अब root 30 को आपने क्या करना है इस परकर से express करना है कि उन दोनों का square कर के sum जो है वह कितना आजा 11 आजा है अब यह देखो root 6 और root 5 करेंगे तो 30 आ जाए और यही बात समझ में और प्लस अगर माल मुने होँचे थैंक यहां पर कya हो जाता फॉन बता है यह मालनों हो इसको सॉल् Colin करना है कैसे सॉल्ब करेंगे सिंपल सेां 42 आपने सोचना है कि वैसे डो number नूंबर कते हैं और उसका स्क्वायर करे जोड़ने पर क्या मिल जाए था 13 मिल जाए आरी बात समझ में तो 42 42 यानि क्या हमको लेना चाहिए 7 और 6 है ना यानि रूट 6 और रूट 7 लेना चाहिए रूट 6 और रूट 7 लेना चाहिए रूट 6 और रूट 7 लेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा तो इसको भी हम लोग वैसे solve करेंगे ठीक है, same trick है, क्या trick है कि जो भी हमारे पास ये 2 root 42 है इसको हम लोग क्या करेंगे 2 A B से हम लोग क्या करेंगे, equalize करेंगे 2 to cancel, 42 बचा है, 42 को हम लोग क्या ले सकते है root 6 into root 7 आरी बात समझ, इसका result क्या निकल गया root 6 minus root 7 यह हमने यहाँ पर solve कर लें, ठीक है तो इस तरह के questions आएंगे, तब आप solve कर सकते हो, ठीक है अब जो है, इसका हम detail method यहाँ इसका proper method जो है वो हम लोग थोड़ा देखते हैं, ठीक है अभी देखो आप इसका proper method है, वो हम आपको थोड़ा समझाते है ठीक है, यह देखो आप, question क्या था, सबसे पहले वाला जो question लिया था, हमने, वो question क्या था, that is 5 plus 2 root 6, यह ना question था, 5 plus 2 root 6 का square, यह हमारा पहला question था, तो सबसे पहले आपने क्या करना है खुद देखना है कि 5 जो है, 5 को हम लोग लिख सकते हैं, क्या 2 plus 3 समझधारी बात, ठीक है, और इधर होगी हमारी पास, 2 root 6, देखे, आपके मन में यह भी प्रस्म आ सकता है, क्या 5 को हम लोग 1 4 तो लिख सकते हैं, 1 और 4 भी तो लिख सकते हैं, नहीं, लिख सकते हैं, लेकिन हमको, हमारा target यह हमको लाना क्या है, root 6, आरी बात समझ में हमार root 6 है, इसको भी आप लिख सकते हो, root 2 into क्या लिख सकते हो, root 3, अभी आप देखो, यह क्या होगा, a square होगा, plus b square, plus 2ab, यानि इसको लिख सकते हैं, root 2 plus root 3 का, क्या ची, whole square, अच्छा, उपर से भी root है क्या, तो आपको पता है, कि यह square cancel होगा, तो यह भी cancel होगा, तो कितना answer आ हमने कर लिया, type 5, ठीके, अब हम लोग क्या करते है, एक और type देखते है, हैना, that is type 6, ठीके, type 6 क्या है, वो भी इसी, इसी पर based है, अब बोल सकते हो, इसी पर based है, ठीके, अच्छा, type 6 के लिए आपको एक formula याद होना चाहिए, that is, a plus b plus c whole square, हैना, a plus b plus c whole square, यह आपको यह formula याद होना चाहिए, ठीके, चली, अब इसी पर based हम एक question लेते है, ठीके, अब वो क्या question है, वो देखा, suppose हमने जो है, square root calculate करना है, ठीके, हमने जो है, square root calculate करना है, एक अपने सब लोग रेंडमली यहाँ पर question लेते हैं, like 10, 10 plus 2 root 6, आरी बात समय, 10 plus 2 root 6, plus 2 root 15, plus 2 root 10, ठी ठीके, तो आप क्या करोगे, ठीके, अभी देखा अब ध्यान से, इसका भी ट्रिक काफी आसान है, ठीके, अभी इसको अमलोग ऐसे solve करेंगे, वो आप देखो, सबसे पहले क्या करना है, आपने, यह जो number है आपका, है ना, इसको कुछ नहीं करना है, यह जो number है आपका, ठ इसको आपने 2bc से equalize कर देना है, और यह जो पूरा portion इसको आपने क्या कर देना है, 2ac से क्या कर देना है, ठीके, अभी आप देखा, जब 2 root 6 को 2ab से equalize करोगे, तो यह 2 to cancel होगे, ठीके, अच्छा, root 6 को आप क्या ले सकते हो, root 3 into root 2, यानि, ab कितना निकल गया, यह निकल ग 2bc is equal to कितना है, 2 root 15 है कि नहीं है, तो यह आपका 2 to cancel होगे, यानि, bc is equal to कितना निकल गया, root 15 होगे, root 5 into root 3, ठीके, यानि, हमने bc calculate कर लिया, ठीके, अब हमने ac पर focus करना, ठीके, अबने क्या करना है, ac पर focus करना, अभी देखा, 2ac को हमने किसे equalize करना है, 2 root 10 से, तो यह 2 to भी cancel होगे, ठीक है, बचा क्या, root 10 और root, root 10 जो है, वो किसके बराबर, ac के बराबर है, तो root 10 को में लिख सकते है, root 5 into 2, root 5 into root 2, चलो, अब यहाँ पर देखो, अब तीनों में common क्या है, एक आपको मिल रहा है, number root 5 मिल रहा है, एक आपको मिल रहा है, root 2 मिल रहा है, और एक क् root 3, कुछ नहीं करना है, बीच में आपने क्या डाल देना है, plus, तो यह जो हमारा वो आ गया, वो क्या होगे, result आ गया, अर यह बात समझ में, यह हमारा क्या मिल गया, result आपको मिल गया, ठीक है, चले, यह तो होगया, आपका type 5, तो इस तरह के questions भी आपको मिल सकते है, ठीक ह कारha दें, इसका हम proper method भी आपको बता देते हैं, शही method कले है, एक method भी इसका proper सकते हैं, अबि देखा, कि आपको 10 को हमने split करना है, हमने 10 को क्या करना है is split करना है, तो करना है अप ऐसे बोलो कि दस को थीन तर में घ्रिंड करना है तो बहुत साथ तरीका क्ला यहां पर शक्ते हो जब आप स्विलिट कर दो क्या मिल सकता है जब इसको आप स्प्लीट करोगे तो तो यह ध्यान रखना है कि आपको जब उसको स्प्लिट करोगे तो कौन-कौन से नंबर में आप स्प्लिट करोगे अभी देखो आप बाकी क्या हो गया इधर क्या हो गया तो रूट 15 हो गया और इधर क्या निगल गया तू रूट स्क्ति श्रेत करों-डी सकते हो अच्छ अप्कौनद साफ्री मत युटा क्या होगे क्या होता है अब क्या होगे अस्प्लस में हो गया गया अभी भश्क स्क्ते वाट रूट च्सक्ते हो आप इंटू रूट फाइव इंटू रूट थरी ठीक है अच्छा यह जो रूट 10 है इसको आप क्या ले सकते हैं तो इंटू रूट फाइव इंटू रूट तू आरे बाद समझ में अभी आप देखो ध्यान से अभी यहां से अगर आप देखो गए तो एक फॉर्मॉला आप चल तो इस चीजे को हम लोग ऐसे ले सकते हैं सीरूट टू प्लस रूट थ्री प्लस रूट फाइव तो अभी तक रहुंन d çık अब है तो यह यह और या नोट कैंसील होगे आपका तो डोसफिनख मुल्ष ना आं घँए तो यह आपका फाइनल तो अभी तक हमने 5 तरह के questions देखिया तो पांचों को आपने क्या करने प्रैक्टिस करने